यह दलित प्रेरणा केंद्र है और यहाँ पर लाखों रुपए का राजस्व आता है। आप यहाँ की हालत देखेंगे किस तरीके से यहाँ की हालत कर दी गई है। ज़बरदस्ती यह दीवारें तोड़ी गई हैं। यह इतने मजबूत पत्थर हैं जिनको आसानी से नहीं तोड़ा जा सकता, लेकिन आप देखेंगे कि यहाँ के कुछ मनुवादी विचारधारा के लोगों ने इस दीवारों को तोड़ दिया गया है। यहाँ पे सिक्योरिटी का बहुत ज़्यादा बंदोबस्त नहीं है। यह बहुजन समाज के महापुरुषों का ऐतिहासिक स्थल है और यहाँ की हालत आप देख पा रहे होंगे किस तरीके से यहाँ पे पत्थरों को तोड़ा जा रहा है। यहाँ पे गेट की दुर्दशा आप देख पा रहे हैं किस तरीके से यहाँ पे गेट का जो प्रथम है, प्रथम जहाँ से लोग एंट्री करते हैं, यह दूसरा गेट है। यहाँ से
नमस्कार, मेरा नाम है सुरेंद्र सिंह और आप देख रहे हैं sm news. आज हम लोग हैं नोएडा के राष्ट्रीय दलित प्रेरणा केंद्र के अंदर। तमाम महापुरुषों की प्रतिमाएं लगी हुई हैं। मैं इसकी हालत आपको दिखाऊंगा। मैं कहूंगा कैमरामैन को ये दिखाएं किस तरीके से इसको खंडित किया जा रहा है। और आगे में मैं चाहूँगा ये कैमरामैन इसको दिखाएँ कि यहाँ पे पूरी दीवार को तोड़ने का काम किया जा रहा है और ये महापुरुषों को बिल्कुल ख़त्म, नस्ते नाबूद करने का एक प्रयास है। आपको दिखाएं कि इसके ऊपर यह रखरखाव योगी सरकार के अंदर है, इससे पहले अखिलेश सरकार थी। अंदर का भी मैं आपको सीन दिखाऊंगा किस तरीके से महापुरुषों की प्रतिमाओं से जो नेम प्लेट होती है वह भी हटा दी गई है। उसका एक बहुत बड़ा कारण है कि उन महापुरुषों के इतिहास को ना समझ सकें। आज ये देश दुनिया का सबसे भव्य पर्यटक स्थल बन चुका है। मैं कहूँगा कैमरामैन को ये दिखाएं कि किस तरीके से इसको खंडित कर दिया जा रहा है, इसकी दीवारें तोड़ दी जा रही हैं। अंदर का हाल भी बिल्कुल ऐसा ही है जैसा आप बाहर देख रहे हैं। अंदर भी ये सरकारें, मनुवादी व्यवस्था की सरकारें इसको बिल्कुल ख़त्म करती जा रही हैं। यहाँ पे कोई रखरखाव नहीं है। सिक्योरिटी के नाम पे आप देखेंगे कि सिक्योरिटी भी नज़र नहीं आ रही है और ये बिल्कुल बुरी तरीके से ख़राब कर, किया जा रहा है। जबकि यह रखरखाव का काम सरकारों का होता है। सरकार यहाँ पर इसका रखरखाव, जबकि उन्होंने बनाया नहीं है, लेकिन रखरखाव के लिए इसके लिए बहुत ज़्यादा कॉस्ट, बहुत ज़्यादा पैसा खर्च नहीं होता है, लेकिन रखरखाव भी नहीं कर पा रही हैं।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।